आज हम काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ डिस्कस करने वाले हैं जो ChatGPT थ्रू कर सकते हैं। आज हम खेलेंगे इसके साथ एक गेम tic-tac-toe, जिसको हम क्रॉस अंडा बोलते थे बचपन में। जब भी कोई फ्री टाइम होता था या फिर कोई टीचर एबसेंट हो जाता था तो हम लोग अपनी कॉपी कलम उठाते थे और ये गेम खेलने लगते थे। आइए देखते हैं ChatGPT कैसा है इस गेम में। तो इसका टेक्निक ये है कि मेरे को कौन, इसने मेरे को एक ग्रिड बना के दे दिए और नौ नंबर लिख दिए इसने। जो भी मैं नंबर लिखूंगा वहां पे ये क्रॉस अंडा लगा लेगा। ये खुद तो एक्स बन गया और मेरे को इसने अंडा दे दिया। एक्स जो है वो है ChatGPT और अंडा जो है वो मैं हूँ। ठीक है भाई, लगाओ दिमाग। जैसा हम बचपन में स्ट्रेटेजी फॉलो करते थे तो बीच में लगाऊंगा मैं तो। ग्रेट चॉइस, ये इसने अंडा शो कर दिया। इसने कहाँ चलाया? इसने थर्ड लिया। अच्छा बेटा, आगे बढ़ते हैं। बीच में मैंने अंडा अपना फिक्स कर दिया। अब ऐसी जगह फिट करूंगा कि जिससे ये अपना बना नहीं पाए। कहाँ लगाऊं, कहाँ लगाऊं, कहाँ लगाऊं, सोचूं सोचूं सोचूं। अच्छा इधर लगा देता हूँ, जिससे इसका पूरा एक्स नहीं बन पाएगा और आराम से इसको हरा पाऊंगा मैं। देखते हैं कितना दिमाग अड़ाता है, किस टाइप की ट्रेनिंग है, कौन से मशीन लर्निंग मॉडल यूज़ किए हैं इसने। पहली पोजीशन पे लगा देता हूँ। ठीक है भाई, इसने लगाया है बेटे ने पांचवी पोजीशन पे। कूल। अब मैं ऐसा दिमाग अड़ाने वाला हूँ। अब ये सातवें पे सोच रहा है मैं सातवें पे नहीं लगाऊंगा, मैं सातवें पे जरूर लगाऊंगा बेटा, बुद्धू थोड़ी हूँ मैं। ये लगा दिया मैंने सातवें पे, इसका बनने से रोक दिया मैंने। चार पे मेरा बन रहा है, देखते हैं इसका ध्यान है या नहीं, या ये अपनी धुन में है। जैसे ही मैं चार पे लगाऊंगा जीत जाऊंगा आराम से। Just a piece of cake for me. देखे चार पे लगाए थे और तो कुछ लग नहीं रहा। देखते हैं कितना दिमाग है इसके अंदर। टाइप करते हैं चार, और तो कुछ मेरे को पॉसिबिलिटी दिख नहीं रही कहीं से भी अपना बना सकता है, क्योंकि हर जगह पे मैंने अपना घेर रखा है। तो यही तो फायदा होता है इस गेम में, अगर जीतना है तो सबसे पहले बीच वाले एरिया में घुस जाओ। मैंने लगाया चार पे, गया बेटा, बाय बाय ChatGPT. सोचने कुछ नहीं होगा, जीत गया मैं। Congratulation, you got three O's. जीतूंगा ही यार, स्ट्रेटेजी फॉलो की मैंने। इतना आसान थोड़ी है मेरे को हराना, मजाक समझ रखा है क्या तुम बेटा? सोच रहे हो कि मशीन लर्निंग मॉडल सीखा है तो मेरे को हरा दोगे, हलवा है क्या? मजाक समझ रखा है क्या? बचपन से खेलते आ रहे हैं। तुम तो अभी सितंबर 2021 का गाना गाने लगते हो, जरा सा कोई चीज़ नहीं होती तो। बचपन से खेलते आ रहे हैं, हमें चैंपियन है इस खेल के, ऐसे हराओगे क्या तुम? चल थैंक यू कर देते हैं इसको, भी क्या याद रखेगा। वाह भाई, वंडरफुली डे होता तो तेरे साथ थोड़ी खेल रहा होता tic-tac-toe बेटा। tic-tac-toe वैसे गेम बनाया किसने, पूछते हैं, क्या पता ChatGPT को पता हो। किसने डेवलप किसने किया है, किसने दिमाग अड़ाया कि ऐसा गेम होना चाहिए। देखते हैं, क्या पता बता दे। ईयर भी पूछ लेते हैं। Noughts and crosses, okay, it's an Asian game with no single known origin. इसे भी नहीं पता भाई। Exact year and individual culture responsible is not well documented. सही है भाई, जो इतना तगड़ा गेम है उसको तुमने डॉक्यूमेंट भी नहीं कर रखा। सही, चल कम से कम ये तो बता दे कि कौन सी कंट्री में हुआ है, क्या पता इंडिया में बना हो ये गेम। ज़्यादातर गेम इंडिया में बनते हैं।
यहाँ के लोग काफ़ी innovative. Tic-tac-toe have similar games with variation many countries, blah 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 blah. ने कुछ भी नहीं बता रखा कहाँ बनाए, मतलब लोग खेलते ही चले आ रहे हैं, किसी को भी नहीं पता कि किसने बनाया गेम। वाह भाई वाह, मतलब कि चेस से थोड़ा सा कमतर है ये, थोड़ा सा कम दिमाग इसमें यूज होता है, तो मतलब इसको कोई तवज्जो ही नहीं दे रहा। वाह सही है, ओके भाई, खेलने के लिए शुक्रिया। अब क्या क्वेश्चन पूछूं तेरे से यार, जो पूछा था वो तो बता नहीं पाया तू। चल और देखते हैं तेरे साथ क्या कर सकता हूँ मैं। सही टाइम पास कर रहा है तू बेटा। बाय। सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा प्लीज़, ताकि मैं और इसी तरीके के फन लर्निंग वीडियोस बना सकूं आपके लिए। आप भी इंजॉय करें और मैं भी इंजॉय करूं। जितना आप अच्छा प्रॉम्प्ट देंगे, जितना अच्छा इंटरेक्ट करेंगे artificial Intelligence से, उतना ही आपका भी फ़ायदा होगा और मेरा भी हो जाए तो क्या बुरा है। धन्यवाद।